Hello friends, welcome to Horror Land. हम फिर हाजिर है एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। आज मैं जिस मूवी का एक्सप्लेनेशन करने वाला हूँ उसका नाम है द स्ट्रेंजर्स, जो 2008 में रिलीज हुई थी, जिसे ब्रायन बर्टिनो ने डायरेक्ट किया है। इस मूवी की खास बात यह है कि ये एक रियल इंसिडेंट पर बेस्ड मूवी है, जो कि इस मूवी के डायरेक्टर ब्रायन बर्टिनो के पड़ोस में घटित हुई थी जब वो काफ़ी छोटे हुआ करते थे, जिसे मैनसन फैमिली टेट मर्डर्स के नाम से जाना जाता है। तो हम ये मान सकते हैं कि डायरेक्टर ने इस मूवी को काफ़ी रियल रखा होगा। तो अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करके चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की स्टार्टिंग में एक टेक्स्ट दिखाया जाता है जिसमें लिखा होता है कि क्रिस्टीन और James 11 फरवरी की रात को अपने एक फ्रेंड की शादी की रिसेप्शन पार्टी से James के समर हाउस के लिए आते हैं, जो सिर्फ समर वेकेशन के लिए यूज़ किया जाता था। और यहाँ पर जो दिल दहला देने वाली घटना हुई थी उसके मर्डरर्स अभी भी खोजे नहीं गए हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि 911 पर एक कॉल आता है, जिसके दूसरी तरफ जॉर्डन नाम का एक लड़का लगातार रोए जा रहा था। वो कहता है कि वो एक घर में है जिसका एड्रेस उसे नहीं पता। घर के चारों तरफ काफ़ी खून बिखरा पड़ा है और वो अपने एक दोस्त के साथ साइकिलिंग करते हुए यहाँ पर पहुँचा है और यहीं से मूवी की शुरुआत होती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि क्रिस्टीन और James कार से James के समर हाउस जा रहे थे। वो दोनों काफ़ी अपसेट लग रहे थे, मानो जैसे वो पूरी तरह से टूट चुके हों। घर के अंदर पहुंचते ही हम देखते हैं कि घर काफ़ी अच्छी तरह से सजाया गया है, मानो इसी नाइट को स्पेशल बनाने के लिए। लेकिन सब कुछ वैसा नहीं हुआ जैसा James ने सोच रखा था। दरअसल James और क्रिस्टीन काफ़ी अच्छे दोस्त थे। वो दोनों अपने कॉमन फ्रेंड की शादी के रिसेप्शन पार्टी में थे, जहां पर James क्रिस्टीन को शादी के लिए प्रपोज करता है, लेकिन क्रिस्टीन इसके लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी और वो James को शादी से इनकार कर देती है। James क्रिस्टीन से बहुत प्यार करता था और उसे इसकी जरा भी उम्मीद नहीं थी, जिससे कि वो टूट सा जाता है और दोनों काफ़ी अपसेट हो जाते हैं। और वो कार से James के समर हाउस चले जाते हैं, जहाँ पर James ने काफ़ी सारी तैयारियां कर रखी थी जो अब किसी भी काम की नहीं थी। उस समर हाउस में जो कि जंगल में था, वहाँ पर दोनों थोड़ा रिलैक्स करते हैं। फिर James रिकॉर्ड प्लेयर पर म्यूज़िक चलाता है और दोनों थोड़ा क्लोज आते हैं कि तभी दरवाजे पर कोई ज़ोरदार नॉक करता है, वो भी इतनी रात को करीब चार बजे। और जब James दरवाज़ा खोलता है तो सामने एक लड़की खड़ी होती है जिसका चेहरा अंधेरे के कारण साफ दिखाई नहीं देता।
वो उनसे पूछती है कि क्या तमारा यहाँ पर रहती है, जिस पर James उसे मना कर देता है और वो लड़की उन्हें अजीब तरीके से घूरती हुई वहाँ से चली जाती है। James और क्रिस्टीन को लगता है कि शायद वो लड़की गलत घर में आ गई और फिर वो चिमनी में आग जलाता है और क्रिस्टीन के लिए बाहर सिगरेट लेने चला जाता है। James के जाने के बाद क्रिस्टीन James के द्वारा लाई हुई वेडिंग रिंग पहनकर ट्राई करती है, लेकिन वो उसकी उंगली में फंस जाती है और वहाँ दरवाजे पर फिर से ज़ोर से कोई नॉक करता है, जिससे कि क्रिस्टीन डर जाती है और James को कॉल करने के लिए अपना मोबाइल ढूंढती है, लेकिन उसके मोबाइल की बैटरी बिल्कुल डेड थी। फिर वो उसे चार्जिंग पर लगाकर James को कॉल करती है और जल्दी से उसे घर वापस बुलाती है, लेकिन अचानक उसका फ़ोन कट हो जाता है और लगातार दरवाजे पर कोई ज़ोर ज़ोर से नॉक करता जाता है। क्रिस्टीन अपनी पार्टी वाली ड्रेस चेंज करती है और पानी पीने के लिए किचन में जाती है और हम देखते हैं कि कोई स्ट्रेंजर व्यक्ति मास्क पहन के क्रिस्टीन के पीछे खड़ा है, जिसका क्रिस्टीन को ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था। और फिर से दरवाजे पर आवाज़ होती है, जिससे कि क्रिस्टीन घबराकर किचन से चाकू उठा लेती है और अपने फ़ोन के पास जाती है, जो कि चार्जिंग पर लगा हुआ था, लेकिन अब उसका फ़ोन वहाँ पर नहीं था। क्रिस्टीन को खिड़की के बाहर से अजीब अजीब आवाज़ें आती है और वह खिड़की का पर्दा हटाकर देखती है तो उसे शीशे के दूसरी तरफ़ अजीब सा मास्क पहने व्यक्ति दिखाई देता है, जिससे कि वो डर जाती है और भागकर बेडरूम में आ जाती है और वहाँ पर भी उसे ऐसा लग रहा था कि कोई उस बेडरूम की तरफ़ धीरे धीरे बढ़ रहा है। किसी के कदमों की आवाज़ धीरे धीरे क्रिस्टीन के नज़दीक आती है, लेकिन जब दरवाज़ा खुलता है तो वहाँ पर James आता है और वो क्रिस्टीन को काफ़ी डरा हुआ दिखता है। क्रिस्टीन उसे मास्क वाले व्यक्ति के बारे में बताती है और James क्रिस्टीन से चाकू लेकर सभी दूर उस व्यक्ति को ढूँढने के लिए चला जाता है, जहाँ पर उन्हें कोई नहीं दिखता। फिर क्रिस्टीन एक छोटी सी खिड़की से बाहर देखती है तो वो पाती है कि कोई सड़क पर खड़ा होकर उन्हें ही देख रहा है, जिस पर James कहता है कि वो बाहर जाकर उनसे बात करेगा कि आखिरकार वो उनसे चाहता क्या है, लेकिन क्रिस्टीन उसे ऐसा करने से मना कर देती है। James को याद आता है कि वो अपना फ़ोन कार में ही भूल आया है और क्रिस्टीन बताती है कि किसी ने घर में घुसकर उसका फ़ोन भी गायब कर दिया है। James सावधानी से कार की तरफ़ जाता है और देखता है कि उसकी कार के शीशे टूटे हुए हैं। कार के अंदर जाने पर वो देखता है कि उसका फ़ोन कार में नहीं था और कोई उसे पीछे से छूता है, जिससे वो डर जाता है और देखता है कि बाहर एक से ज़्यादा लोग हैं। James उन स्ट्रेंजर से छुपते छुपाते वापस घर में क्रिस्टीन के पास आता है और क्रिस्टीन को लेकर कार की तरफ़ जाता है ताकि वो वहाँ से भाग सके।
लेकिन कार को स्टार्ट करते ही सामने वो मास्क पहने स्ट्रेंजर को देखते हैं और पीछे एक छोटा ट्रक उनकी कार को ठोक देता है, जिससे वो कार से निकलकर वापस घर में आ जाते हैं और James उस घर में रखी शॉटगन ढूंढता है। बेडरूम में पहुँचने पर वो देखते हैं कि दीवारों पर सभी दूर हेलो लिखा हुआ है और James और क्रिस्टीन जल्दी जल्दी शॉटगन लोड करते हैं और तभी दरवाजे पर कुल्हाड़ी से वार होता है। James खुद को बचाने के लिए शॉटगन से दरवाजे पर फायर करता है, जिससे कि वहाँ पर जो कोई भी था वहाँ से चला जाता है और James क्रिस्टीन को लेकर एक कमरे में छुप जाता है, जिसके बाहर लगातार किसी के घूमने की आवाज़ें आ रही थी। हम देखते हैं कि बाहर James का दोस्त माइक आता है, जिसे James ने ही क्रिस्टीन की कार लेकर बुलाया था, क्योंकि वो क्रिस्टीन की कार वही पार्टी में ही छोड़कर आए थे। और माइक के उस घर पर पहुँचते ही उस पर भी हमला हो जाता है और कार का ग्लास टूट जाता है, जिससे कि माइक घबराकर घर के अंदर चला जाता है, जहाँ पर मास्क पहने स्ट्रेंजर उसके पीछे ही खड़ा होता है। माइक James को ढूंढते हुए उस कमरे में पहुँचता है जहाँ पर James क्रिस्टीन को लेकर छुपा हुआ था और जल्दबाजी में James माइक पर ही शॉटगन से फायर कर देता है, जिससे कि शॉटगन की गोली उसके चेहरे पर लगती है और उसका खून दीवार के चारों तरफ उड़ जाता है। James अपने बेस्ट फ्रेंड की मौत से काफ़ी दुखी होता है और वो गुस्से गुस्से में गन लिए उन स्ट्रेंजर्स को मारने निकल जाता है। James आवाज़ों का पीछा करते करते जंगल में पहुँच जाता है, जहाँ पर एक ज़ोरदार गन फायर की आवाज़ होती है और सीन वहीं पर कट हो जाता है। अब क्रिस्टीन उस घर में अकेली थी और वो स्ट्रेंजर वहाँ पर आता है, जिससे कि वो भागकर जंगल में बने एक केबिन में जाती है और एक फीमेल स्ट्रेंजर उसके पीछे आती दिखाई देती है, जिसने एक डॉल का मास्क पहन रखा था। केबिन के अंदर पहुँचने पर क्रिस्टीन को एक रेडियो दिखाई देता है और वो मदद के लिए मैसेज भेजती है, लेकिन डॉल मास्क वाली स्ट्रेंजर अपनी कुल्हाड़ी से रेडियो को तोड़ देती है और क्रिस्टीन वहाँ से भागकर वापस घर में आ जाती है, क्योंकि उन स्ट्रेंजर्स ने क्रिस्टीन को घेर रखा था और वो स्ट्रेंजर्स भी क्रिस्टीन के पीछे पीछे वापस घर में आ जाते हैं, जहाँ पर क्रिस्टीन उनसे छिपने की कोशिश करती है, लेकिन उनमें से एक स्ट्रेंजर उसका सिर पकड़कर दीवार में दे मारता है, जिससे कि क्रिस्टीन बेहोश हो जाती है और जब उसकी आंखें खुलती है तो वो देखती है कि वहाँ सुबह हो चुकी थी। क्रिस्टीन खुद को चेयर से बंधा हुआ पाती है और James भी क्रिस्टीन के पास ही चेयर से बंधा हुआ था। हम देखते हैं वहाँ एक या दो नहीं बल्कि तीन स्ट्रेंजर्स थे, जिन्हें देखकर पता लग रहा था कि दो अडल्ट स्ट्रेंजर्स है और एक टीनेजर। क्रिस्टीन अपनी पार्टी वाली ड्रेस में थी और उसने अपनी उंगलियों में वो वेडिंग रिंग अभी भी पहने हुए थी। क्रिस्टीन उन स्ट्रेंजर्स से पूछती है कि आखिरकार वो उनके साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं, जिस पर एक स्ट्रेंजर उनसे कहती है कि वो दोनों उनके घर पर थे, इसीलिए वो ऐसा कर रहे हैं। और फिर सभी स्ट्रेंजर्स एक एक करके अपना मास्क हटा देते हैं और James के पेट में स्ट्रेंजर कई बार चाकू से वार करते हैं, जिससे कि वो मर जाता है। और अब टीनेजर स्ट्रेंजर क्रिस्टीन के पेट में चाकू घुसाती है, जिससे कि वो ज़ोर से चिल्लाती है, लेकिन वहाँ कोई भी उसकी चीख सुनने वाला नहीं था। फिर स्ट्रेंजर अपने ट्रक से वहाँ से निकल जाते हैं और उन्हें दो लड़के साइकिल से जाते दिखाई देते हैं, जो कोई रिलीजियस कार्ड बांट रहे थे। एक स्ट्रेंजर कार से उतरती है और वो उनसे कार्ड मांगती है, जिस पर वो बच्चे उससे पूछते हैं कि क्या उन्होंने कभी कोई पाप किए हैं, जिस पर स्ट्रेंजर उनसे कहती है कि कभी-कभी उनसे पाप हो जाते हैं और वो उनसे कार्ड लेकर वहाँ से चली जाती है। फिर वो बच्चे उस घर में पहुँचते हैं जहाँ पर James और क्रिस्टीन थे। उन्हें देखकर लग रहा था कि दोनों मर चुके हैं, लेकिन जब एक लड़का क्रिस्टीन को छूने की कोशिश करता है तो वो अचानक से उसका हाथ पकड़ लेती है और ज़ोर से चिल्लाती है। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, देखा जाए तो ये मूवी पूरी तरह से इमेजिनरी है, न कि रियल इंसिडेंट पर बेस्ड, क्योंकि असल घटना के मर्डरर्स कभी भी नहीं मिले और उस रात क्या हुआ था किसी को नहीं पता। डायरेक्टर द्वारा मूवी का स्क्रीन प्ले काफ़ी अच्छा किया गया है और ये मूवी आपको एंड तक बांधे रखती है। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, क्योंकि कई सारे वीडियोस आपका इंतज़ार कर रहे हैं।